नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं UKSSSC and UKPSC cracker में। तो Uttarakhand में एक नई Vacancy निकली है जो कि CHO कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के पदों पर जो है विज्ञापन निकाला गया है, जो कि हेमवंती नंदन बहुगुणा Uttarakhand चिकित्सा शिक्षा विश्वविद्यालय के अंतर्गत रहने वाली है। ये जो Vacancy आपकी रहेगी ये एनएचएम की Vacancy रहेगी, जिसमें कि कुल पदों की संख्या छः सौ चौंसठ रहेगी। तो पूरा आपको डिटेल पर बताएंगे किस तरीके से आपको आवेदन करना है, क्या एज लिमिट रहेगी, क्या इसकी शैक्षणिक योग्यता रहने वाली है। ठीक है, तो ये जो Vacancy आपकी CHO की रहेगी। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि कितने पद इसमें रहने वाले हैं, कौन-कौन से ज़िले में कितने पद रहेंगे। तो कुल पदों की संख्या आप देख सकते हैं छः सौ चौंसठ है, जिसमें कि हर एक डिस्ट्रिक्ट में जो है Vacancy रहने वाली है। जैसे कि आप अल्मोड़ा में देख सकते हैं अठासी रहेगी, बागेश्वर में तेईस, चमोली में छब्बीस, चंपावत में इक्कीस, देहरादून में छब्बीस, हरिद्वार में दस Vacancy रहेगी, उधम सिंह नगर में सात है, नैनीताल में उनतीस है, पौड़ी गढ़वाल में एक सौ पच्चीस रहने वाली, पिथौरागढ़ में एक सौ चार है, रुद्रप्रयाग में उन्नीस है, टिहरी गढ़वाल में एक सौ पैंतालीस, सबसे ज़्यादा आपकी टिहरी गढ़वाल में रहेगी, और उत्तरकाशी में एक, इकचालीस जो है Vacancy रहने वाली है। ठीक है, ऑनलाइन फॉर्म भरने की जो तारीख रहेगी वो आपकी लास्ट तारीख बारह नवंबर तक आप लोग जो है आवेदन कर सकते हैं। इसमें आप लोगों को जो है शुल्क भी जमा करना होगा, तो आप देख सकते हैं। और जो आपका एग्ज़ाम रहने वाला है वो आपका नवंबर में ही रहेगा। ठीक है, तो बीस नवंबर का आपको जो है एग्ज़ाम निर्धारित किया गया है और एडमिट कार्ड आपका तेरह नवंबर को जारी हो जाएगा। ठीक है, तो आपका जो फॉर्म भरने की लास्ट तारीख है वो बारह नवंबर रहने वाली है और परीक्षा परिणाम जो है आपको विश्वविद्यालय की जो है वेबसाइट में दिखेगा। उसके बाद जो है आपकी काउंसलिंग होगी और जो है जनपद के अकॉर्डिंग आपको सीट जो है अलॉट होगी। क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो इसमें आपका जीएनएम मांगा गया है या आपके पास बीएससी नर्सिंग या पोस्ट बेसिक जो है आपका बीएससी नर्सिंग होनी चाहिए। ठीक है, तो इसमें राज्य के समस्त nursing college, public private AIIMS से उत्तीर्ण हुए अभ्यर्थी जो कि उपयुक्त शैक्षणिक योग्यता के धारक हों, mid level health provider, community health officer पद हेतु जो है योग्य रहेंगे। जो कि जो अभ्यर्थी हैं Uttarakhand के मूल निवासी हैं, परंतु उनने बाहरी राज्य से जो है अपनी जो है क्वालिफिकेशन उत्तीर्ण करी है, तो वो लोग भी इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। ठीक है, तो जीएनएम वाले कैंडिडेट्स और बीएससी नर्सिंग के कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो आयु सीमा की अगर हम बात करें तो इक्कीस से बयालीस वर्ष तक के अभ्यर्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं और अनुसूचित जाति, जनजाति और ओबीसी कैंडिडेट्स को तीन साल का और पाँच साल का जो आयु सीमा में छूट है वो मिलेगी। जो आपकी आयु होनी चाहिए वो आपकी एक जनवरी दो हज़ार बाईस तक जनरल की बात कर रहे हैं 21 से 42 वर्ष होनी चाहिए। अगर आप ओबीसी हैं तो तीन साल इसमें आप लोग जोड़ सकते हैं, अगर आप एससी एसटी हैं तो पाँच साल जो है आप लोग इसमें जोड़ सकते हैं। इसके बाद आपका जो है इसमें क्या क्या योग्यता मांगी गई है वो देख लेते हैं। जो आपका शुल्क रहेगा वो आपका पाँच सौ रुपये शुल्क हर एक कैंडिडेट्स के लिए रहने वाला है, ठीक है। तो पाँच सौ रुपये आपका शुल्क रहेगा। और इसके बाद आपको आवेदन किस तरीके से करना है वो हम डिस्कस कर लेते हैं। सिलेबस आपका जो है एन आई एन सी, ठीक है, आई एन सी भारतीय नर्सिंग परिषद के अकॉर्डिंग ही जो है आपका सिलेबस रहेगा। उसकी मैं एक डिटेल वीडियो आपके लिए बना दूंगा जल्द ही। तो ये आप लोग देख सकते हैं सौ नंबर की आपकी objective M C Q based question paper रहेगा और जिसमें कि आपको दो घंटे का समय मिलेगा, ठीक है। दो घंटे का इसमें समय मिलेगा और आपकी परीक्षा जो है रहने वाली है। इसके बाद आपके पास जितना भी आपके आयु में अगर आपको छूट चाहिए तो आपका प्रमाण पत्र अपडेट होना चाहिए। ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स को भी इसमें छूट मिलेगी। तो आपके पास सारे जो हैं डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। परीक्षा केंद्र की अगर हम बात करें तो देहरादून, श्रीनगर और हल्द्वानी, अल्मोड़ा में जो आपके परीक्षा केंद्र रहने वाले हैं। तो चार जगह जो आपके परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। तो यहाँ पे आप लोग कहीं भी आवेदन कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि आप लोगों को फॉर्म किस तरीके से भरना होगा। तो सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं आपको ये लिखना होगा H N B U M U, ठीक है, हेमवंती नंदन बहुगुणा यूनिवर्सिटी। तो ये आप लोग लिखेंगे। इसके बाद गूगल में आप लोगों को कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा सबसे पहले H N B U M U, ठीक है। तो यही वेबसाइट में आप लोग क्लिक करना, कोई और वेबसाइट में जाने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर आप लोग इसमें क्लिक करेंगे, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। तो यहाँ पर आप लोग कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखेगा, हेमवंती नंदन बहुगुणा यूनिवर्सिटी करके। तो इसमें आप लोगों को नीचे स्क्रॉल करना होगा और नीचे आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा सी एच ओ एंट्रेंस एग्ज़ाम करके, ठीक है। तो ये आपको थर्ड कॉलम में जो है आपको दिखेगा ऑरेंज कलर से लिखा हुआ C H O M L H P entrance exam 2022। तो इसमें आप लोगों को क्लिक कर लेना होगा। इसमें आपको सबसे पहले देखने को मिलेगा कंटिन्यू अप्लाई फॉर्म, ठीक है। तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा कैसे आपको अप्लाई करना है, ठीक है। तो इसमें आपको सीधे देखने को मिलेगा अप्लाई न्यू रजिस्ट्रेशन, ठीक है। तो अप्लाई न्यू रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन में जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो कंटिन्यू अप्लाई फॉर्म, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को क्लिक कर लेना होगा, ठीक है। तो अप्लाई न्यू रजिस्ट्रेशन में आप क्लिक करेंगे, उसके बाद आपसे क्या-क्या डिटेल मांगी जाएगी वो हम देख लेते हैं। सबसे पहले पहले आपके पास फ़ोटोग्राफ्स होनी चाहिए, सिग्नेचर होनी चाहिए, डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। अगर आप आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए, एस सी एस टी अगर आप कोई रिजर्वेशन ले रहे हैं तो, ठीक है। तो आपको यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको अपना नाम, ठीक है, यहाँ पर अपना नाम, father's name, mother's name, gender लिखना है, डेट ऑफ बर्थ लिखनी है, ठीक है। ठीक है, तो ये आपकी डिटेल्स हो गई। कॉन्टैक्ट डिटेल में आपको फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी और अपना एड्रेस, करस्पॉन्डिंग एड्रेस, ठीक है, तो जहाँ पे आप अभी कार्यरत हैं और जो आपका परमानेंट एड्रेस है वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। उसके बाद अपना डोमिसाइल, ठीक है, तो यहाँ पे आप लोगों को Uttarakhand डोमिसाइल लिखना होगा। कैटेगरी लिखनी होगी कि कौन सी आपकी कैटेगरी रहने वाली, सब कैटेगरी क्या रहने वाली है। आपको जो एग्ज़ाम देना है, चार एग्ज़ाम सेंटर मैंने आपको बताए, तो चार एग्ज़ाम सेंटर में से आप जहाँ देना चाहते हैं वहाँ आप दे सकते हैं। उसके बाद आपने क्वालिफिकेशन क्या करी है, मतलब आपने बीएससी करी है नर्सिंग से, या पोस्ट बेसिक नर्सिंग करी है, या आपने जीएनएम कर रखा है, ठीक है, तो जीएनएम के लिए लास्ट टिक रहेगा, पोस्ट बेसिक नर्सिंग करी है तो सेकंड रहेगा, और बीएससी नर्सिंग इंटीग्रेटेड करा है तो आप फर्स्ट टिक कर सकते हैं। इसके बाद आपको जो है अपनी फ़ोटोग्राफ्स को जो है अपलोड करना होगा। तो फ़ोटोग्राफ्स के लिए आप लोग देख लेना, उसमें आपकी पीडीएफ नहीं होनी चाहिए, जेपीजी मोड में होनी चाहिए और 50 केबी तक जो है आपकी फ़ोटो होनी चाहिए, ठीक है। तो 50 केबी तक आप लोग उसको फ़ोटो को रिसाइज़ कर लेना। इसके बाद आपको सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड करने होंगे, चूज़ फाइल करके आपको गैलरी खुल जाएगी, वहाँ पे जाके आप लोग अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे टिक कर लेना होगा, डिक्लेरेशन में आपने सभी जानकारियाँ सही दी है। इसके बाद सेव एंड प्रीव्यू, ठीक है, तो प्रीव्यू में आप लोगों को सारी डिटेल दिख जाएगी कि जो जो आपने फिलअप करी है बिल्कुल सही है, किसी भी तरीके की आपने कोई भी गड़बड़ी या कोई भी गलत जानकारी नहीं दी है। इसके बाद आपको पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा, तो पेमेंट के लिए आपको ऑनलाइन मेथड मिलेगा या ऑफलाइन, ठीक है। तो यूपीआई से आप लोग पेमेंट करिएगा, उसमें आपको पाँच सौ रुपये का जो है चार्ज लगेगा। जैसे ही आप पाँच सौ रुपये का चार्ज करेंगे तो फाइनल जो है आपका सबमिशन के लिए फोर्थ स्टेप आएगा और सबमिट एप्लीकेशन का फॉर्म आएगा, ठीक है। तो कोई भी अगर आपको दिक्कत हो रही है कहीं पे फॉर्म फिलअप करने में तो आप कमेंट कर सकते हैं या हमसे टेलीग्राम में जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो इसका सिलेबस की वीडियो मैं आपके लिए जल्द लाऊंगा, तब तक के लिए बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।